हाई स्टुडेंट हाई स्टुडेंट आज हम लोग आपको थर्मोडागिमिस में पहले भी बागती टॉपिक पढ़ा दिया था आज जो टॉपिक जो हम लोगों पढ़ाना था आगे इंथेल्पी ऑफ न्यूटरलाजेशन इससे पहले हम लोगों आपको बता चुके थे कि ब पढ़ा दिये थे उसका कुछ पशन करवाए थे अब आगे का टॉपिक है इंथेल्पी ऑफ न्यूटरलाजेशन और इस न्यूटरलाजेशन इसका अलग सीपीप है पैकेज में अगर आप देखिए रहा तो इंथेल्पी ऑफ न्यूटरलाजेशन आप सब को पता है निव है रिडाक्स जा बोलते हैं रिडाक्स नी अनुटराजेशन करेंगे बड़ हम यहां पर बात कर रहे है इसको डिफाइड कैसे करेंगे लिखना है कॉपी में लिख के नोट्स पनाने ना है तो इंथेल्पी ऑफ न्यूटराजेशन क्या है कि कोई भी एसीड और कोई भी ब है अब आइएट का एक एक एक्वेलेंट और ले में के साथ पुरा पूर रियाक्शन करने के बएद वाठ 안돼 हुरौ्फدة ti ऑफ एक्शन को भी एक्शन होगा तो या Junior अजिए थो इस हीज़ेशख होंगा है करण जोства Chief Kim Jiasz होगा उस enthalpy of reaction को enthalpy of neutralization करेंगे लेकिन ध्यान से समझेगा enthalpy of neutralization के लिए condition है कि acid का एक equivalent चाहिए strong acid हो चाहिए b-acid definition में वो ऐसा नहीं है strong acid का neutralization अलग होगा b-acid का अलग होगा base का भी एक equivalent आपस में completely react कर जाए मतलब neutralize कर जाए तो उस दौरान जो heat release होगा या heat absorb होगा और उस heat release या absorb होने के कारण जो enthalpy change होगा उस enthalpy change को उस acid base का enthalpy of neutralization के है ठीक अब सवाल है कि equivalent आपको याद अगर्ण होगा तो हम बोले थे कि किसी का equivalent अगर निकालना हो तो उसका mole into उसी का valency factor याद करिए this is valency factor और इभी हम पहले discuss किये थे कि किसी का valency factor 1 हुआ अगर किसी भी acid base का valency factor 1 हुआ तो उसका एक equivalent में मतलब acid का या base का एक mole में एक equivalent हुआ कब अगर उसका valency factor 1 हुआ तो acid base का valency factor क्या होता है एक molecule से टूट करके कितना h plus release हो रहा है acid base का कितना हुआ है जैसे एसले का valency factor आपको पता है कि 1 होगा कि कि होगा एक इसट्री सोफोर का वालेंसी फेक्टर पता है कि इसका दो होगा उसी तरह से एस्ट्री पी ओ फोर का valency factor पहले भी discuss किये थीन होगा अगर complete react करेगा तो स्थिए पी ओप्रिक वाइलेंशी फैक्टर दो बाग थी का वैलेंशी फैक्टर वबन को आप उसको ना मोल में लोगों पता है मौल को और यहां डिफिनिशन में आपको डिफाइंड है कि एसीड का एक इक्वैलेंट के साथ कम्प्लिक्ली रियाक्ट करें तो रियाक्टरने से जो हीट्रीज हो या हीट एबसर्ब हो उस तरहां जो इन्थेटर पीज़ेंगा उस इन्थेटरिपी चेंज को उस एसीड बेस का इन ध्यार्पी का वहलू तो अलग अलग होगा तो उसमें आप देखिए कि पहला अगर हम बात करें कि स्ट्रॉंग एसीड प्लैस स्ट्रॉंग बेस आपस में रियाग करेंगा ध्यार समझेगा प्लैस वाटर बनेगा एक चीज़ और आपको बना दे कि एसीड और बेस का जब ए सब्सक्राइब यहां बिए इस वाटर बेस का इंठेल्पी और निट्राइशन कितना होगा कैसे निकालेंगे कैसे सोचीं तो समझाने के लिए आपको एक्जांपल देते हैं स्ट्रॉंग एसीड मालेया इसीड एक एक फेक्टर वन तो इसका वेलेंसी फेक्टर वन होगा अब इसका एक मूल में ही एक इक्वैलेंट नाफ्सक्राइब कर दोनों आपसी में रियक्शन होगा तो आप सबको पता है कि किसी भी एक्शन के इंठेल्पी जो चेंज होता है वहां क्या होता है पुराना बॉल्ट तुटने और नया बान बनने के दौन जो इन्ठेल्पी इसका भी एक मोल थीक आपस में रियाक किया तो हंडेट पसें वाटर का एक ही मोल बनेगा यह साथ ही बता चुक है आपको बन भी रहा है देख लिजिए तो इन्थेल्पी ऑफ नुट्राइशन क्या होगा अगर लिखिंग ने तो भाई भी है आप यहाँ कैसे होगा इसको थोड़ने में जोएनोजी अ इसको बोल सकते हैं इं। ही आपको प्लास इंध्याल्पी ऑफ एनोजसको इसको वह तोरने में जो एन्टीमिन देना पुड़े हैं अभी तो दू रहा है प्रकषम रैक्शं में तो िरिया induced प्रोडेक्ट बन रहा होगा तीन थाल्पी ओप फरमेशन ओफ नसी इन गौर कर यह नहीं जो बन रहा हो कैसे बन रहा है और भाई वाटर भी कैसे बन रहा है तो एच प्लस और वह वाइनस से मन रहा है प्लस इंथेल्पी ओफ फरमेशन ओफ वाटर क्लियर कर लेते हैं वाटर कहां से बन रहा है जी तो फ्रॉप एच प्लस और वह जाएंस से बन रहा है तो इस दवान जो इन्थेल्पी चेंज होगा वह ही इंथेल्पी अपने लाइशन होगा अब बताएं कि कैसा एसी रहे आप नहीं तूट जाएं स्ट्रॉण इसको बोलेंगे तो अपने तोट जाये मतलब इसको तोड़ने बीज नाल लहें तो इसका वैलो कि रहा है तो हो रहा है तो हो रहा है solution में, solution में कभी salt बनेगा कि टुटा ही रहेगा, टुटा रहेगा तो बना ही रही NACL, तो इनर्जी कहां से डिलीजिया एग्सॉर्ब करेगा, तो इसका enthalpy भी 0 होगा, कोई भी salt, कोई भी salt, salt हमें सा strong electrolyte होता है, यह आपको पता है, जी water is stable है, उतो बना ही होगा, यानि जो भी यहां पे enthalpy जो change होगा इसको nutrition board है, तो वह होगा due to enthalpy of formation of water from H-plus and OH-ion, यानि आप इसको ऐसे generalize कर सकते हैं, कि कोई भी, यहां पे strong electrolyte में S-E-N का जगए H-204 होता, तो भी 0 होता ही, यहां पे Q-H होता तो भी 0 होता, कोई भी salt होगा, 0 होता, और जब एक equivalent, एक equivalent ड होगी कहां से बनेगा H-plus और OH में, यानि आप हो सकते हैं कि कि किसी भी strong acid, किसी भी strong waste का enthalpy of nutrition का value हमेशा fix होगा, और वह fix value किसके बराबर होगा, due to formation of one mole of water from H-plus and OH-ion, तो इतना number चोड़ा ना भी लिख करें, कभी कभी क्या कीजएगा, ऐसे लिख दे रिखें, तो यहां जो बताइए, यहां पर जो enthalpy of change होगा इसमें, तो enthalpy of formation of water भी कह सकते हैं, साथी साथ बताइए, वाटर का कितना mole बढ़ा, one mole कहां से बढ़ रहा है, तो H-plus और OH-S से बढ़ा, तो इसको आप कह सकते हैं, इस reaction पर जो enthalpy of reaction होगा, enthalpy of neutralization, इसका of strong acid plus strong base के बराबर होगा, तो कभी कभ होगा, तो देखा गया कि वाटर का एक मोल बनता है, from H-plus और OH-S से, तो देखा इसका value, minus 30.7 kilocalorie per mole या per equivalent, kilocalorie में ध्यार है, जूल में अगर है, तो 4.2 से multiply कर लिजेगा, जूल में अगर है, तो 4.2 से multiply कर लिजेगा, remember, यानि कि आप कह सकते हैं कि कि किसी भी strong acid, strong base का enthalpy of neutralization का value, minus 13.7 kilocalorie per mole और per equivalent होगा, मतलब एक मोल बनने में, minus sign मतलब energy release, एक्रो थर्मीक, तो एक मोल बनेगा, तो इतना energy release करेगा, ठीक है, यानि आप हो सकते, एक equivalent strong acid, strong base, अगर आपस में neutralize करे तो इतना heat energy release करेगा, कह सकते हैं, तो कभी-कभी question बनाईएगा, तो इभी मुल जाएगा, कि water का एक मोल को तोड़ करके, इसमें, करवाट करने में क्या होगा, तो बताओ, दोनों का आपस में bond बनने से energy release होगा, तो थोड़ेगा, तो बापस इतना energy देना पड़ेगा, तो कभी-कभी लिख देगा, कि किसी भी strong acid और किसी भी strong base का, enthalpy of neutralization fixed value, ठीक, अब दिखिए, आगे हम लोग बात कर रहे हैं, कोई भी strong acid, strong base, और वो value किसके बराबर, तो पभी में note भी कर लिजेगा, कि enthalpy of neutralization of strong acid and strong base लिखिएगा, are always constant value, and it is due to formation of one mole of water from H plus and OHI, ठीक, always fixed value, यानि, enthalpy of neutralization न बता है, sign क्या, minus की plus, minus, तो अभी भी point लिख सकते है, enthalpy of neutralization is always exothermic process, not only for strong acid and strong base, this is for all acid and base, अब आगे हम लोग क्या बात करें, दूसरा point अभी डिसक्स करेंगे, कि strong, B-C acid, strong base का enthalpy of neutralization क्या होगा, enthalpy of neutralization क्या होगा, B-C acid and strong base का, तो example में सम्झेने के लिए देखे ने सकते हैं, CH3, C double OH, इसका भी valency factor 1, A, K, H plus, टूटेगा, NOH, strong base, आपसे रियाप करेगा, तो ऐसी है, देख लिजिए, और H2O, इस दोरां जो enthalpy change होगा, इस दोरां जो enthalpy change होगा, उस enthalpy change को, उस enthalpy change को, हम लोग enthalpy of neutralization क्यांगे, इस B-C acid weak base का, तो संध्यानी के लिए कोई भी B-C acid weak base होगा, तो गौर करिए, अगर हम एक equivalent अगर इसको लेते हैं, तो इभी एक equivalent होगा, manancy factor 1 है, 1 है, इसका मदलब में कि इसका एक mol, आपस में react रियाक्टर का, तो वाटर का 100% 1 mol बनेगा, और 1 mol बनेगा, तो फिर से again energy इतना ही release होगा, और बताए कि इसका value तो fix है कि जब वाटर का एक mol बनेगा, तो उतना energy release होगा, यहां तो कोई energy involved नहीं होगा, कि कि strong base है, यहां भी कोई energy involved नहीं होगा, कि कि salt है, salt तो strong electrolyte होता है, यहां energy release होगा कितना, 13.7, लेकिन ही कैसा acid है, बीक acid, आप पूरा का पूरा एक equivalent को react करने के लिए इसको तूटना तो पड़ेगा, नहीं ही तो भी थे हैं, अपने तो तूटेगा नहीं, तो तोडने के लिए energy देना पड़ेगा, इसका मतलब कि net अगर calculation करें, जो जितना तोडने में देना पड़ा होगा, और जो release होगा, उसको आपस में अगर compensate करें, तो जितना release होगा, उसी में से तोडने में कुछ खर्च होगा, है ना, जितना यहां से release होगा, उसी में से कुछ तोडने में खर्च होगा, इसका क्यों कम होगा तो इसको भी लिख लेजिए क्या लिखेंगे कि किसी भी बीक ऐसी इस ट्रॉंग बेस का इंध्यालपी ऑफ नीट्राइजेशन का वैलू हमेशा माइस 13.7 किलो कैलोरी से कम होगा लेसे होगा Kaffee्ट लेरिखिए स्थालपी लिखी अगे के लिखेंगे कि कुछ लेष्पट लेखी वी लेखेंगे के लेखे में लेखेंगे कुछाएंец inaud Utah प्र उल्ग सेच अगाय नियू कैसा हूं तो प्रण तो यहां तो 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 यहां तो तो ने इसाग। मतलब चाहे आप BKC रखे या बिक बेस निट्राइशन के वैलू हमेशा 13 माइनस 13.7 से कम होगा देखे माइनस साइन का मतलब मैंगनिशूड सोचेगा ना तो इनर्जी रिलीज होगा माले माइनस 10 होगे इसका मतलब है उतना ही इनर्जी 10.7 निक रहा है इसका मतलब कम रिलीज हो रहा है माइनस साइन का माइनस 10 तो बड़ा होता है मैंनुचूर बात समझे आप अगर सब्सक्राइब लिखे एक प्रेशन के हिसा आप से भाए तो इन्थेल्पी ओफ जीरो जैसे हैं बताया तोड़ने बलाए इन्थेल्पी ओफ इन्थेल्पी ओफ ऐनाइश्य पॉइंच जीरो है अब देख लिजेगा किसी क्या होगा ना कि इसका नेट्राइशन दे देगा आप से तो आप से पुछेगा कि भाए तोड़ने में कितना इनर्जी लगा ठीक अगर यह देगा तो आपको यह पुछेगा यह आप चाहे सौटकट भी निकाल सकते हैं सौटकट कैसे निकाल सकते हैं इसे कोई भी कैसी अपलेस भाई दिखिए स्ट्रॉंग बेस आपस में रियाट्ट किया सौट बना और वाटर बना और कह रहा है कि यहां इंथेल्पी अगरेशन का वैलू माइनस फिन पॉइंट सेवन किलो कैलोरी पर एक्यूवलिंट दिया हुआ है और आपसे पूछ रहा है कि इंथेल्पी ओफ आयनिजेशन इस वीच इस वीच एशिड का क्या है तो आप डिरेक्ट में बोल सकते हैं क्या बोल सकते हैं अरे भाई सब मिला निकलना था था थाटीन पॉइंट सेवन लेकि निकला इतना है इसका मतलब बाकि अनर्जी कहां गया होगा इसको तोड़ने में उसी देशन माइनस कर दिजिए तो थी किलो कैलोरी पर मोल या पारिक वले ती बैलू प्लस में होगा ध्यांट तोडने में इनर्जी देना प कुर्य आप एस इसी पेको या बेस इन्थाल्पी ओफ निउटलाइशन क्या अब हाई इनल्पी और निट्राइशन हमेशा कम होगा क्यों कम होगा क्यों कि पूरे निउटलाइशन प्रॉसेस में जो जो इनर्जी निकंड़ने का एक ही प्रॉसेश आवाटर का फ्रमेशन प्रमेश प्लस और एच प्लस और ओएच माइनस लेकिन अजो कोई एक वीक हुआ तो तोड़ने पी जो खर्च होगा यहीं तर खर्च होगा इमाश समझे वनेगा फिर तोड़ेगा अरे नेट कल्कुलेशन होता है इनर की रिलीज यह आप सवाग का अब आगे का पॉइंट ह नहीं बात करेंगे तरह समझेगा इन्थालपी ओफ डाइशन क्या होगा इस देश्ट कि मतलब ही ट्रेलीज होगा और जब हिट रिज समेख वहां का टेंप्रेशर बढ़ेगा सल्फोन कर्म होगा ठीख है ना तो सल्फोन में अप्नुशन कूच्च अब पूश्ता है अब अजय से हैं कि अधिया और यह दो आप यहां पर सौल्ड और वाटर बन रहा है इसका न्युट यशन का वैलू देखिए इसका neutralization का value दे दिया है neutralization का value minus 10.7 इसे आप क्या समझेगा EBK acid is strong basis इसको तोड़ने में energy कितना देना पड़ा इसको फिल्प्रेट कर सकते है directly तो तोड़ने में energy जो EBK acid था है HAO उसको तोड़ने में energy 3 kg कैलोरी per equivalent per mole लगा valency factor 1 है तो आप per equivalent भी लिख सकते हैं per mole लिख सकते हैं वही कोई दूसरा acid है आप उसको अगर इस सेम बेस के साथ न्यूप्लाइज करें तो salt और water बनेगा यहां का enthalpy of neutrality दे दिया minus 11.7 ठीक तो पताईगी इस BK acid को तोड़ने में कितना energy लगा भाई तो तोड़ने में BKC को तोड़ने में इनजी लगा आपका 2 kilo calorie per mole per equivalent बोल सकते हैं तो कभी कभी किसी question में ऐसा बताईए दे देगा neutralization तो same base के साथ base same रहेगा acid अलग अलग रहेगा और neutralization given होगा तो उसके मदद से हम लोग क्या निकाल सकते है दोनों में किसको तोड़ने में इनर्जी कम देना पढ़ रहा है किसको कम देना पढ़ रहा है मतलब यह कम देना पढ़ रहा है मुलपुरा का पुरा तोड़ने मतलब यह strong हो गया मतलब आप बहुत सकते हैं that is HB stronger acid है compression to HA किसका order है acid के strength का इसका मतलब neutralization के मदद से आप acid के strength भी पता कर सकते है ऐसा भी question आए कैसे पता कर सकते हैं भाई तो जिसका enthalpy of neutralization जादा है minus I लाग नहीं सुचना है जिसका enthalpy of neutralization जादा है उसके साथ जो common base के साथ जो acid रयाख किया होगा उसका acid के strength जादा है मतलब आप बोल सकते हैं enthalpy of neutralization directly proportional to acid strength ऐसा बोल सकते हैं हम लोग बोल सकते हैं और acidic strength अगर बड़ा है मतलब देखेगा जो acid जिसका acidic strength बड़ा होता था याद करी आइनिक में उसका pk value कम होता था मतलब आप बोल सकते हैं ऐसा pk value of hb acid का value कम होगा pk a of याद करी आइनिक में ऐसा पताया थे very very important point इस question ऐसे दरूद पड़ेगा आपको लिए नुटलाइशन देगा acid question देखे नुटलाइशन कोशन पूछेगा अब इसी में अगला point हम लोग बात करते हैं सब लोग लिख पा रहे हैं सुबोध तुमी सबसे पहले लेट से लिखोगे बाकी विवेक सब लोग सब लोग निशे लेना है copy और copy को WhatsApp करना लिखने के बाद question भी इसे related बनाना है अब हम लोग आगे इसमें पॉइंट बात करें अभी अभी हम बोले थे कि enthalpy of natalization क्या है और जहां reaction होगा वहां का temperature बढ़ेगा तो कभी कभी क्या होता है ना question ऐसे देगा आप से की ACL question दिया रहेगा और NOH आपस में react करें NACL water बना और जहां पी reaction हो रहा हो वहां का temperature बढ़ रहा होगा इसका आपको बोलेगा 5 ml कोई molarity दोनों का molarity same इसका भी 5 ml अगर molarity दोनों का same हो जो भी molarity होगा या normality होगा दोनों से होगा तो दोनों का दोनों completely react कर लेगा और react करने से जो heat निकलेगा चुकि एक्सोधर्मिक है वही heat solution का temperature को गरम करेगा तो कितना गरम करेगा जो हीट निकलागा वह heat दिया रखिएगा मास कितना temperature rise होगा निकानना है तो जो heat निकलेगा वह heat को यहाँ रख लेंगे this is mass of solution mass of solution का मदला 5 ml, 5 ml, 10 ml का मास जो होगा specific heat capacity इसका और delta T, rising temperature अगर सारा data दे देगा 5 मतला 5, 5, 10 ml का मास होगा तो rising temperature माल लेते हैं कि लेटर डिल्टाटी का वहलो अगर 4 डिल्टी ऐसे कुछ मिलेगा दिया हुआ है यही acid base अगर SCL, SCL का NOH के साथ reaction करे और NACL और water आपस में बन रहा है तो अगर इसका 5 ml के ज़ले अगर हम लोग soy ml और soy ml यहां लगिएगा और same molarity जो इसका molarity है वही molarity अगर ले लेते हैं तो यहां अगर आपसे पूछेगा heat तो ध्यान लगिएगा इससे कितना 20 गुना ज्यादा reaction है पर 5 का ही 20 गुना ज्यादा है मतलब 20 गुना ज्यादा heat निकलेगा heat हमको पता है कि adversity extensive property है heat तो यहां पर दूसरा होगा अब जो कि 5-5 iagra director mass 500 mm का mass 20 गुना ज्यादा होगा फैस प्रपोर्शन में आपका जितना its का mass होगा उसके आप से mass भीष का 20 गुना ज्यादा होगा पाँच एमिल का mass होगा तो 100 ml का mass और टूगी स्यादा होगा अगर ही फ्यूट क्यों होगा सबस्क्राइब करेंट से इसका मंदर नैसे इसका मतलब ही इसका मतर इमिक इंपर्टन कॉंक्लूजन क्या निकला लिखना इसको कि किसी भी acid या base के न्यूटलाइशन के दोरह जो rising temperature होगा वह maximum rising temperature कब होगा जब complete reaction पहला point maximum rising temperature only in case of complete reaction मतलब बराबर बराबर अगर कोई नहीं बचा नहीं बचा ना बेस तो वह maximum rising temperature पहला दूसरा point लिखिए दूसरा point की maximum rise of temperature जो होगा वह independent होगा amount पे कि amount कम react कर रहा है या ज्यादा react कर रहा है अगर complete react कर रहा है तो maximum rise of temperature fix होगा क्यों कि अगर ज्यादा ज्यादा amount अगर release करेगा तो heat ज्यादा निकले अगर उसके proportionate में मास पी तो ज्यादा और इसको भी लिखना maximum rise in temperature independent from the amount of acid and base react पहला चीज़ और हम बोर रहें कि complete reaction ऐसा इसलिए जिसे suppose करिए कि SCL और NOH था यह आपस में react किया NACL और water बनेगा यहाँ ठीक और यह पांच में react किया इदर से में तो भाई पांच से जितना यहां मास था उससे मास तो बढ़ेगा यह बढ़ेगा एस तो इस पेस फील्ड से मास बढ़ेगा इवल है तो पांच बढ़ेगा तो डेंटर्टरिक का वैलू का बेगा यादि यानि complete reaction में maximum rise of temperature अगर reaction बैए या तो acid बढ़ जाए या बेस बढ़ जाए तो उसका maximum जितना भी ऊगा उससे कमी टेपरेचर रही होगा और maximum या तो maximum rise in temperature कभा जी वीवन किसका एसी इकोल टू एन टू वीटू बेस तो कभी-कभी किसी कुश्चन में मतलब एन वन वन एसी जब बराबर होगा तभी कम्प्टिट रेक्शन होगा अब देखे ना पांच इन दोरों को मैंटिप्लाई के यह तो बड़ा हो जाए और मइक्सिम बोड़ा की एक्शन में मतलब कम्प्लीट और केसा जा स singsी जब्रों कर नौमेटिव पॉइंट्री पूइंट्री पूछेगा कि कितना वॉलूम होगा की मैक्सिममराइज इंटेप्रेचर होगा निकां सकते हैं इन डाइट्री विवेरिंट्री अब लोग क्या करेंगे कि अप्सीपिप पैकेज होगा नहीं होग तो हम आपको वर्टसप्क रोप पे उसको सब्सक्राइब करेंगे अगला इसमें अगला प्पीक नीट राजन हो गया, अगला पाफिक जिसमें वी लोग बात करेंगे। टो अगला वीडियो हम आपको इस प्राइस के बारे में भेजेंगे इसको कपी करिये नोट करिये और हमको भेजिये वडिये वाट्सेव ग्रूप पे आपको कपी चेक करेंगे जो चालते हैं और संडे को माना है कि यो पभी करेंगे, इसलिए आप जाना है और हर संडे को हम प्यास करेंगी आप जाना है आपका टेस्ट हो और टेस्ट का प्राफारामेस अच्छा करना इस बार सबको रिजल्ट देना है किसे तरहें होगे ऑग आपका डेट आ गहाई इस नहीं का वी एक्टिप एवलडी अच्छित